हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम करेंगे बीहाइव बुक की फर्स्ट Poem जिसका नाम है the road not taken और इसे लिखा है Robert frost ने। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इस Poem का मैसेज क्या है, ये Poem क्या मैसेज देती है। तो जो भी कुछ हम अपनी लाइफ में डिसीज़न लेते हैं, जो भी कुछ अपनी लाइफ में हम सोचते हैं या हमें कुछ करना होता है, उसके लिए जो भी हम प्लानिंग करते हैं उसे जो इफ़ेक्ट होता है वो हमारे फ्यूचर को होता है, फिर चाहे वो अच्छा हो या फिर बुरा। अगर अच्छा है तो ठीक है, अगर बुरा है तो हम उसे वापस से पास्ट में जाके चेंज नहीं कर सकते। यानी कि इसका मतलब यही है कि हम जो भी कुछ डिसीज़न लें वो बहुत सोच समझ के लें, क्योंकि उसका प्रभाव हमारे फ्यूचर पर पड़ता है। तो चलिए शुरू करते हैं poem. Two roads diverge in a yellow wood and so I could not travel both and be one traveller long I stood and looked down one as far as I could to where it bent in the undergrowth. Stanza में पोएट कहता है कि दो सड़कें एक पीले जंगल में भिन्न भिन्न यानी अलग अलग दिशाओं में जाती थीं और मुझे इस बात का खेद था कि एक अकेला यात्री होने के कारण दोनों सड़कों पर एक साथ ही यात्रा नहीं कर सकता था। मैं वहाँ काफ़ी लंबे समय तक खड़ा रहा तथा दोनों में से एक सड़क को देखता रहा जहाँ तक मैं देख सकता था, उस बिंदु तक जहाँ तक यह कटीली झाड़ियों में मुड़ जाती थी, वह नज़र से ओझल हो जाती थी। तो इस स्टेंजा में जो पोएट है वो मैसेज देते हैं कि किस तरीके से हम अपनी लाइफ में बहुत सारे डिसीज़न जो हैं ऐसे लेते हैं, जैसे कि मान लो यहाँ दो रोड हैं, तो ये बता रहे हैं कि एक पर्सन हो, होने की वजह से, यानी कि जो बंदा है वो अकेला है पर उसके सामने जो चॉइस है, जो उसके जो उसने सोचा है आगे बढ़ने का या करने का या कोई भी डेस्टिनेशन जो उसने चॉइस की है, तो वो दो हैं, तो उसमें से चलने वाला जो बंदा है वो एक ही है, यानी कि उस रास्ते पर चलने वाला जो पर्सन है वो एक ही है और जो उसने चॉइस ली है वो दो हैं और उन चॉइस को वो बाहर से ही खड़ा हुआ, यानी कि जो लंबे रास्ते हैं वो दो चॉइस हैं और उनको खड़ा हुआ बाहर से वहीं तक देख सकता है जहाँ तक वो मुड़ नहीं जाते, और वहाँ वो रास्ते जो हैं वो एम जो है कहाँ मुड़ते हैं, कटीली झाड़ियों में जाके मुड़ जाते हैं और उससे आगे का वो देख भी नहीं सकता। यानी कि कोई भी जो डिसीज़न लिया गया है वो हम जो ले रहे हैं और किसी और ने जो लिया होगा, तो वो भी बंदा यहाँ तक ही सोच सकता है कि इस पर्सन ने ये हासिल किया, लेकिन उसने वो कैसे किया उस पर तो हमें चलने पर ही पता चलेगा, यानी कि वो डिसीज़न लेने पर ही हमें पता चलेगा कि हाँ उसने ये कैसे आगे किया होगा।
दूसरे वर्ड में कहें तो ऐसा हम कह सकते हैं कि एक पर्सन जो अच्छा काम कर लेता है, हम बोलते हैं हाँ इसने कर लिया, बहुत अच्छा, हम भी ऐसे करेंगे, लेकिन उसने उस काम को करने में कितनी मेहनत करी होगी वो हम नहीं जान सकते जब तक हम उस पर नहीं चलेंगे, यानी कि उस डिसीजन को हम नहीं लेंगे या फिर उस चीज़ को हम फेस नहीं करेंगे। तो इस स्टेंजा में अभी जो है पोएट सिर्फ इतना ही बता रहा है कि उसने जो रास्ते चॉइस किए हैं वो दो हैं और दोनों में से एक पर ही वो चल सकता है और दोनों पर एक साथ नहीं जा सकता क्योंकि वो अकेला ही एक ट्रैवलर है। और उन रास्तों पर चलने से पहले वो उनको देखता है कि वो कहाँ तक दूर तक जाते हैं और कहाँ उनका एंड होता है, और उससे आगे जहाँ उनका एंड होता है उसे जहाँ तक दिख रहा है उससे आगे भी रास्ते होंगे, पर वो उसे दिखाई नहीं दे सकते जब तक कि वो उन रास्तों पर चलेगा नहीं। सेकंड स्टेंजा है, then took the other just as fair and having perhaps the better claim, because it was grassy and wanted wear, though as for that the passing there had worn them really about the same. इस स्टेंजा का मीनिंग है, पोएट कहते हैं कि तब मैंने दूसरी सड़क ले ली और ठीक भी था और उसका चुने जाने का अधिकार भी अधिक था क्योंकि उस पर घास उगी थी जिस पर अभी तक चला नहीं गया था। यह सड़क भी प्रयोग होना चाहती थी, हालांकि जहाँ तक मैं चला था दोनों सड़कें एक जैसी प्रयोग हुई थी, यानी कि उन पर कोई चला नहीं था। तो यहाँ जो है पोएट कहते हैं इस स्टेंजा के थ्रू बताना चाहते हैं कि जब उन्होंने दोनों डिसीज़न में से एक डिसीज़न ले लिया तो वो कहते हैं उन्होंने वो डिसीज़न चुना जिस पर, यानी कि वो लक्ष्य चुना जिस पर अभी तक कोई चला नहीं था, यानी कि किसी ने पहले वो नहीं किया था, वो काम उन्होंने करने का निर्णय लिया और वो कहते हैं वो ठीक भी था। Stanza third, and both that morning equally lay in leaves no step had trodden black. Oh I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. Stanza का मीनिंग है, पोएट कहता है कि और उस सुबह दोनों ही सड़कें पत्तों से ढकी थीं, वहाँ बिखरे पत्ते लोगों के पैरों के नीचे नहीं कुचले जाने से काले नहीं पड़े थे। ओ मैंने पहली सड़क को फिर किसी दिन यात्रा करने के लिए छोड़ दिया, लेकिन ये जानते हुए भी कि कैसे एक मार्ग से दूसरा मार्ग निकल जाता है, मुझे इसमें संदेह हुआ कि क्या कभी मैं इस मार्ग पर कभी वापस भी आ पाऊँगा। तो बेसिकली जो पोएट है वो है कहना चाहते हैं कि सुबह जब वो अपना एम चुनते हैं तो जिस रास्ते को यानी जिस एम को चुनते हैं वहाँ पर अभी कोई नहीं गया है, बिल्कुल शांत पड़ा हुआ है, यानी कि वो जो रास्ता है वो पत्तियों से ढका हुआ पड़ा हुआ है।
और उस पर किसी के चलने के निशान भी नहीं हैं, यानी कि उस पर अभी तक कोई चला नहीं है। फिर उसके बाद वो कहते हैं कि मैं दो रास्तों में से एक रास्ता, यानी कि दो एम में से एक एम को चुन चुका हूँ और उस पर चल दिया हूँ। फिर वो कहते हैं कि जिस एम पर मैं चल रहा हूँ, यानी जिस रास्ते को उन्होंने चुना है, जो डिसीज़न उन्होंने अपनी लाइफ में लिया है दो डिसीज़न में से, तो क्या वो कभी उस रास्ते पर आगे चलते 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 अगर वो डिसीज़न उन्हें अच्छा नहीं लगा तो क्या वो वापस से उस रास्ते से वापस आ पाएंगे, या फिर जो उन्होंने डिसीज़न, दूसरा डिसीज़न जो लेना था वो छोड़ दिया है उसको वापस से चुन पाएंगे? तो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि जो डिसीज़न पहले ले लिया है उसका रिज़ल्ट तो आकर ही पता चलेगा कि उन्होंने क्या किया है। अगर वो डिसीज़न अच्छा नहीं हुआ तो हम उस समय में वापस जाकर दूसरा डिसीज़न नहीं ले सकते जिसको हम छोड़ चुके थे, यानी जिस चॉइस को हम छोड़ चुके थे उसको वापस नहीं ले सकते। और जिस रास्ते पर हम चल रहे हैं उस रास्ते पर आगे एक रास्ता ख़त्म होने के बाद दूसरा रास्ता चालू हो जाता है, यानी कि जैसे ही हम जो डिसीज़न लेते हैं उस डिसीज़न पे आगे चलने पर हमें और भी बहुत सारी उपलब्धियाँ या फिर बहुत से ऐसे चैलेंजेस को फेस करना पड़ सकता है और हम उन सब चीज़ों को छोड़कर वापस से दूसरा डिसीज़न नहीं ले सकते। बेस्ट एग्जांपल मैं आपको देती हूँ, जैसे कि मान लो आपने 10th के बाद आप 11th में अपने सब्जेक्ट चॉइस कर रहे हो। अगर आपने सोचा कि मैंने कॉमर्स ले ली, ठीक है, आपने पढ़ लिया और लास्ट आपने एग्ज़ाम भी दे दिया, अब आपको अच्छा नहीं लग रहा, फिर आप क्या वापस से 11th में आके सोचोगे कि आप आर्ट्स लें? तो ऐसा करना तो मुश्किल है, आपका साल भी बर्बाद हो जाएगा, बहुत सारी चीज़ें जो है आपको क्रिटिकल लगेंगी। तो हम इसी तरीके से इस स्टैंजा को समझ सकते हैं कि जब हमने एक डिसीज़न ले लिया है तो उस डिसीज़न को हम वापस से पीछे जाकर चेंज नहीं कर सकते और उसकी जगह दूसरा डिसीज़न नहीं ले सकते, यानी कि दूसरा एम नहीं चुन सकते, क्योंकि समय जो है वो तो चला ही गया है, वो वापस नहीं आएगा, यानी कि जो हमने डिसीज़न ले लिया है उसी पर हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। Stanza fourth, I shall be telling this with a sigh, somewhere ages and ages hence. Two roads diverged in a wood and I, I took the one less travelled by, and that has made all the difference. इस स्टैंजा में जो पोएट हैं वो कहते हैं कि कभी सदियों बाद मैं भविष्य में एक गहरी सांस छोड़कर कहूँगा कि किसी जंगल में दो सड़कें विभाजित हो रही थी और मैंने वह सड़क ली जो कम चली गई थी और उसी से मेरे भविष्य में बदलाव आया। यहाँ जो है पोएट कहना चाहते हैं कि सदियों बाद भविष्य में कभी जब उन्हें याद आएगा तो एक गहरी सांस लेते हुए कहेंगे कि मैंने जो मेरे दो लक्ष्य थे, यानी कि दो एम थे, उनमें से एक को चुना जिस पर अभी तक कोई नहीं चला था, यानी कि अभी तक वो डिसीज़न किसी ने नहीं लिया था या फिर वो एम अभी तक किसी ने नहीं चुना था, और उसी एम की वजह से मेरे जो फ्यूचर में जो भी चेंजेस आए हैं, अच्छा या बुरा, वो मैंने पाया है।
तो इजी वर्ड्स में हम ये कह सकते हैं कि जो भी कुछ हम पहले चुनते हैं या जो भी कुछ डिसीज़न हम अपनी लाइफ में लेते हैं, उसका जो भी कुछ परिणाम होता है वो हमारे भविष्य को प्रभावित करता है, चाहे वो डिसीज़न हमने अच्छा लिया हो या फिर बुरा, उसका जो भी कुछ हमें फल मिलेगा वो हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा और उसे हम वापस से अपने पास्ट में जाकर चेंज नहीं कर सकते।